मैं सत्ताईस दिन तक कोमा में था। मुझे भी डॉक्टर ने ये बोल दिया था कि भाई एक महीने से ज़्यादा नहीं जिए जिए गए। पेशाब में, यूरिन में सोया हूँ मैं, वो भी नंगा, यही ठंड के टाइम पर। यहाँ से नीचे मेरी बॉडी, गर्दन से नीचे मेरी बॉडी पूरी पैरालाइज थी। तो मुझे मेरी मम्मी ने सुसाइड अटेम्प्ट किया। बेड सोर हो गया था मुझे साथ में। मुझे बिस्तर में पड़े पड़े आठ महीने हो चुके थे। मैंने दिमाग में बिठा लिया कि भाई मेरे को ठीक होना है। इतना दर्द होता था, रोता था मैं रात को, रोता था। मेरे घर में खाने तक के लाले पड़ गए थे।
तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय। होप सारे अच्छे होंगे और एक्सरसाइज कर रहे होंगे और जल्द से जल्द सभी ठीक होंगे। तो आज मैं आप सबको बताने वाला हूँ मेरी इंजरी लेवल के बारे में कि मुझे कौन से लेवल की इंजरी है और डॉक्टर ने मुझे क्या कहा था कि और मैंने रिकवरी कैसे कैसे की। तो सारी चीज़ों के बारे में मैं ए टू जेड बताऊंगा कि मैंने क्या क्या किया। और अगर वीडियो लंबी हो जाएगी तो इसका दो पार्ट बनाऊंगा और अगर वीडियो शॉर्ट में रहेगी तो सिंगल पार्ट। अगर चैनल पे नए हो आप सब तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना और सब्सक्राइब तो ज़रूर करना और सपोर्ट करना कि अगर अर्निंग होगी तो हम किसी एस सी आई पेशेंट की हेल्प कर पाएँ। तो और उसमें मेरा हाथ नहीं होगा, उसमें आप सबका हाथ होगा जो जो सपोर्ट करेंगे। प्लीज़ तो सपोर्ट करना। तो चलो शुरू करते हैं। मुझे इंजरी हुई थी बारह नवंबर दो हज़ार बीस को। तो अब बारह नवंबर आने वाला है तो मुझे उसमें दो साल हो जाएंगे। और मुझे बिस्तर में पड़े पड़े आठ महीने हो चुके थे। तो आठ महीने के बाद मेरा ट्रीटमेंट चला था। मैं टोटल बेड रिडन पे था। तो मेरा इंजरी लेवल था C seven T one T two, तीन इंजरी थी और एक ब्रेन इंजरी अलग से थी, मतलब दिमाग की नस फट चुकी थी। मैं सत्ताईस दिन तक कोमा में था, कुछ होश नहीं, कुछ भी नहीं। और जब मुझे होश आया तो उसमें मैं आधा होश में था और आधा बेहोश में था। तो फिर उसके बाद मुझे घर लाया गया क्योंकि पैसे की कमी थी, तो जिससे मेरा ऑपरेशन नहीं हो पाया। और आईसीयू में एडमिट था तो खर्चा बहुत हो गया था, तो इतने पैसे नहीं थे ऑपरेशन के। और मैं रिपोर्ट्स दिखा दूंगा, आप देखना उसको। तो मेरा ऑपरेशन और एमआरआई मेरा उसमें नहीं हुआ था। एमआरआई इसलिए नहीं हुआ था क्योंकि मेरे एक पैर में, राइट लेग में रॉड पड़ी थी, जिसकी वजह से मेरा एमआरआई नहीं हुआ। सीटी स्कैन हुआ था तो उससे ही डॉक्टर लोगों ने पता लगाया। बाकी तो मुझे डॉक्टर ने ये बोल दिया था कि भाई एक महीने से ज़्यादा नहीं जिए जिए गए, और अगर जिएगा भी तो बेड पे रहेगा और चलना तो दूर दूर की बात है कि भाई अगर ज़िंदा रह जाए उतना बहुत है तेरे लिए, मतलब इसके लिए। तो फिर घर लाया।
तो उसके बाद मैं बेड रिटर्न था, कुछ समझ नहीं आ रहा था कि भाई क्या क्या हुआ है, क्या नहीं है। spinal cord की इंजरी की नॉलेज तो बिल्कुल भी नहीं थी कि क्या है, क्या होता है, क्या नहीं। मुझे लगा पाँच छः महीने दवाई खाऊंगा तो उसकी वजह से मैं शायद ठीक हो जाऊंगा और तब तक रेस्ट करते हैं और क्या। फिर हो गया वैसे ही एक महीना हो गया, कुछ असर नहीं। यहाँ से नीचे मेरी बॉडी, गर्दन से नीचे मेरी बॉडी पूरी पैरालाइज थी। ये हाथ ना ये हाथ काम करता था, ना ये हाथ काम करता था। तो फिर यहाँ से नीचे मतलब कुछ नहीं हिलता था, कुछ भी नहीं, ए टू जेड पूरा वो था, पैरालाइज था, कोई सेंसेशन नहीं, कुछ मूवमेंट नहीं, कुछ भी नहीं। तो एक हफ्ते के बाद मेरे को लगा कि भाई यार ये चीज़ मेरे साथ क्या हो रही है कि ना पाँव हिल रहा है, ना कुछ हिल रहा है, ना पता लग रहा है, कोई छू रहा है, कोई टच कर रहा है, पता नहीं लग रहा है कि तो कुछ तो कुछ महसूस नहीं हो रहा है। तो फिर उसके बाद फिर धीरे धीरे धीरे, एक तो फ़ोन नहीं था मेरे पास, कुछ पता हो क्या है। फिर मैंने अपनी रिपोर्ट्स पढ़ी, डॉक्टर की हैंड राइटिंग में मैक्सिमम पढ़ लेता हूँ। और तो फिर उसके बाद मैंने पढ़ी, वहाँ पे देखा spinal cord injury और रिब वन ऐसे ही कुछ करके लिखा था, ब्रेन इंजरी अलग से, दिमाग की नस फट चुकी है और ऐसा ऐसा पूरा पढ़ा मैंने। फिर एडवाइस में जो लिखा था ना, एडवाइस मतलब फिजियोथेरेपी और हर दो तीन घंटे के बाद इसका पासा पलटो। और फिजियोथेरेपी मेरी, मुझे फिजियोथेरेपी की अब पी तक नहीं पता है कि भाई फिजियोथेरेपी होती क्या है। तो फिर आप मान के चलो कि कुछ नहीं पता, फिर ना फ़ोन था मेरे पास और कुछ भी नहीं था। फिर बेड सोर हो गया था मुझे साथ में, इस इधर पीछे उसमें नीचे बैक के पास, यहाँ पे नीचे उसमें थोड़ा कमर के, कमर से थोड़ा जैसा नीचे जो ग्लूट मसल होता है ना, उसके उसके थोड़ा जैसा जस्ट ऊपर वहाँ पर हो गया था, बेड सोर हो गया। तो फिर मेरे को लगा ठीक हो जाएगा। एक हफ्ता हो गया भर नहीं रहा है, दो हफ्ता हो गया नहीं भर रहा है। फिर बेड सोर, फिर वो कुछ दवाई वगैरह थी उससे लगाया और डॉक्टर आया, डॉक्टर को बुलाया और डॉक्टर को दिखाया। तो उसने दवाई वगैरह लगाई और उसने एक ट्यूब दी और और चीज़ें बताई उसने, तो वो किया। फिर कम घाव भर गया, कम से कम आप ये मान के चलिए एक इंच बड़ा घाव हो चुका था, एक इंच बड़ा मतलब आधा इंच गहरा और एक इंच मतलब लंबाई में। तो फिर उसके बाद फिर हमने कुछ समझ नहीं आ रहा था, तो फिर इधर उधर फ़ोन करने के बाद फैमिली के फ़ोन से किसी को फ़ोन किया, दोस्त वगैरह को कि जिसको नॉलेज थी, जो मेडिकल की पढ़ाई कर रहा था, उनसे उससे पूछा मैंने। तो उसने मेरे को बताया spinal cord ये होता है कि भाई पूरी बॉडी का स्ट्रक्चर इसके ऊपर टिका होता है, यहाँ से नर्व जाती है और वो पूरी बॉडी में जाती है, और तो इसकी वजह से इसकी इंजरी बहुत ही डेंजरस होती है और रिकवरी का चांसेस बहुत कम होता है। फिफ्टी फिफ्टी मान के चलो कि फिफ्टी होता है, फिफ्टी नहीं होता। तो अभी से मतलब तू एक्सरसाइज या ये जो जो चीज़ें बताई है फिजियोथेरेपी वगैरह, ये ये चीज़ें तू कर। तो फिर मैं मैं बोला अच्छा ऐसा ही, ऐसी बात है। तो घर में पैसे भी नहीं, कुछ भी नहीं, पूरा ऐसे ही मेरे घर में खाने तक के लाले पड़ गए थे। घर में खाने के लिए नहीं था, दवाइयाँ तो दूर की बात है। और फिर उसके बाद फिर मेरी मम्मी ने सुसाइड अटैम्प्ट किया। और फिर उसके बाद फिर तो मम्मी का ट्रीटमेंट भी चला साथ में, तो मैं अपना ट्रीटमेंट करवाते या मम्मी का करवाते, जैसे तैसे करके मम्मी का ट्रीटमेंट चलाया। और फिर उसके बाद फिर सुसाइड अटैम्प्ट करने के बाद तो मम्मी का चल रहा था। अब मेरी देखभाल कौन करेगा भाई, मैं तो टोटली बेड रिडन हूँ, मैं क्या करूँ, कुछ भी नहीं कर सकता। मैं जिस टाइम पाइप ब्लॉक होती थी, पूरी पूरी रात पेशाब में यूरिन में सोया हूँ मैं, वो भी नंगा, यही ठंड के टाइम पर। दिसंबर का महीना, दिसंबर जनवरी, जनवरी का महीना था। तो जनवरी के महीने में पूरे, मतलब ये मान के चलो कि वे पूरे पूरी रात पाइप ब्लॉक होने की वजह से साइड से, पाइप के साइड से निकलता था मेरे, मतलब पाइप के साइड से लीक हो जाता था, वहाँ से, वहाँ से निकलता। और दर्द तो आप पूछो मत, इतना दर्द होता था, रोता था मैं रात को, रोता था पूरी पूरी रात रोना है मैंने, और तकिया मेरा भीग जाता था रो रो के, इतना डीमोटिवेट हो जाता था कि आप पूछो मत। तो फिर उसके बाद फिर धीरे धीरे करके आठ महीने के बाद इलाज, एन जी ओ वगैरह ने हेल्प करी। तो फिर उसके बाद आठ महीने के बाद, आठ महीने तक तो आप ये सोचो कि मैं बिल्कुल भी हिला नहीं हूँ, बिल्कुल भी नहीं हिला हूँ। हाँ, करवट वगैरह चेंज करी है, कैथेटर लगा हुआ था। तो फिर उसके बाद फिर मतलब, मतलब बहुत रो रो के मैंने दिन काटा, आठ महीने, मतलब बहुत ही मुश्किल से रो रो के दिन काटा। हम लोग गए पीजीआई, एनजीओ वगैरह ने हेल्प की, तो पीजीआई गए, वहाँ पे दिखाया उनको, फिर चेकअप वगैरह करवाया। तो उन्होंने बोला कि भाई भाई अब ऑपरेशन नहीं होगा, क्योंकि जो स्पाइन की हड्डी थी वो जुड़ चुकी थी, मतलब फ्रैक्चर इतना था कि फ्रैक्चर था और उसकी वजह से नर्व में ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा था मेरे उसमें, झटके की वजह से वो फ्रैक्चर मतलब ठीक था, मतलब वो जुड़ गया था जो बाद में। तो फिर उसके बाद फिर तो ऑपरेशन नहीं हुआ, तो घर आ गए। तो उन्होंने बताया, उन्होंने बोला कि भाई फिजियोथेरेपी करवाओ इसकी, क्या पता हो जाए, मतलब खड़ा हो जाए दोबारा। तो फिर उसके बाद फिर आए, घर में आए, तो दो महीने तो ऐसे ही फिर दोबारा उस पर करे तो करेगा, जाए तो जाएगा। अब फिजियोथेरेपी वाले यहाँ पे हमारे एरिया में बिल्कुल भी नहीं, दूर दूर तक इधर नहीं है, और वो है भी तो काफ़ी दूर है। तो वहाँ पे रूम का प्रॉब्लम और वो सारी चीज़ें कहाँ से मैनेज करना है। फिर उसके बाद रिहैब सेंटर के, रिहैब सेंटर के तो आप पूछो मत, उनका तो खर्चा बहुत होता है। तो फिर मतलब मैंने दिमाग में बिठा लिया कि भाई मेरे को ठीक होना है, या तो ठीक हो ले या तो रहने दे भाई, बिस्तर में पड़ जा, बिस्तर में सड़ के मर जा तू। तो मैंने फिर किया, कहाँ कहाँ पता करके फिर मैं गया इधर ज्वाला जी। तो वहाँ पे मैंने फिजियोथेरेपी करवाई दो महीने, एक से उससे पहले करवाई, एक महीने उससे पहले करवाई, बट वो था फर्जी, वो फर्जी निकला। तो फिर उसके बाद उनसे मैंने वो किया, फिजियोथेरेपी सेंटर है वो, मतलब थोड़ा रिहैब है बट वो छोटा रिहैब है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, काफ़ी छोटा रिहैब है। तो फिर उसके बाद फिर उनके पास फिजियोथेरेपी करवाई दो महीने, फिर मैं खड़ा हो गया। फिर जब मैं देखा वहाँ पे कि भी ऐसा ऐसा है, तो फिर उन्होंने बोला एक्सरसाइज कंटिन्यू करो। तो बट वहाँ पे मैं ये था कि भी थोड़ा चल पड़ा था।
तो गाइस मिलते हैं सेकंड पार्ट में। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट ज़रूर करना। Thank you so much.